संदेश खाली की अमानुय घटना ने पूरे देश को आक्रोशित कर रखा है आज संदेश खाली की दो बहने हमारे साथ हैं लेकिन दोनों बहने बहुत अच्छी हिंदी नहीं बोलती हैं और नहीं समझती हैं तो उसके लिए हमारे साथ डाक्तर अनुभूती मिश्राजी हैं जो भेहनों की व्यथा को हिंदी में बताएंगी हम सबसे साजा करेंगी तो भेहनों की सार हम पूस्ते हैं किया पूरा घटना क्रम क्या था और कैसे उस जाल में आप फसीं ए घौटनाटा की चिलो की भाबे शुरू होलो और की भाबे तुमा देर के जालेर मुद्धे कांडों समस्तो शुरू कोरे चिलो अमा देर शांदेशका लिते हैं माचेर भेहरीक वाले आमी शारे पांच भीगे जो में चास कोरी ठाका लिस्नी है अन राप जनात्ते के ठाका लिस्नी अमी चास कोरी अमी खुब गरिग मानुष दिन आनी दिन खाई तो एबार आमरा आ अजिनिस्टा बंद बतता है अमादर जे पूल जल पेर है नोना जल है अई जागाए अमरे तालां आडी बेन जागा बंद बरी दुटो पूल अमरा बंद बरे दी दिले शाजन सेक शिवु हाजरा उत्तम सोर्था उतार वाही निहे अशे आमादर रूपला चोडा मरे थाना विडियो पीश जाकनवर धेरवा करी तो तो थाना तेके अमा़े भूमकी दीये चिल है भालोचाश्त शोरे दारा याखनओ सोंगाई आचे भालोचाश्त शोरे दारा वा भवभीश्या ते खुब खारा होगे तो आमी बला चला आमी मत ते राजिया छी किन्तो आमी लोड़े जाबुए चेखाने छेट तभए मी शेखाने जाबुए आमा तर बाप्चाते ज़ते शुरुक्षा थोपने आमने शेई वागश ताग बरुए आमाते जाबुए आमी डातिणी शोल बकुएश न बाप्चात बॉपने बनकी शुरुआणे खाय शुरुआर कीश ll no no x वे सब्सक्राइब करें दोज़न चाशी चीलाम तो अमने कोनो मत अमादेर कथा शोनलो ना तो उन तो आपन चुनेलनी तो बोल्चे आमादेर कीछा कड़ा ने थाने जाल अमारा माचर भेडी कोरवा तुई जोडी पतिवाद खोरवा श्तक्राप मात धार कोरवा अमार मोखेर उपर आराखुम छेड़े फेले दियाचे तीया बोलचे तुई शिभू हाजरा साजान शुकेर काचे जा तो तो तेर विचार कोरबे आम्रा आगेत तेके मार खेया आछी तो आम्रा इयुक भाय ओखने जाए नी तर परे एए अमरा जाखन थाना वावीश जाखनें घेरावा खोरी तो आखन ओरे आक्टा हूं की दिये छीलू अमा देर खें तोदेर घरबारी भांग चुर करवो, तोदेर ब्राबस्ता करोते बो, तोदेर शादा थान धोरी ये दोगो हाथे तोदेर सुन्चीस ना तोदे शामीर केर्ण करें टोच्चार बोर्बो, जाथे तोदेर ना मुख खुलते पारीश अमरा अम्रा तोभू अमरा शुकुने नी, जा खळाए हबे बोले अमरा आंगलोने नेमे छिला, तोदेर पारेशन दूर नितिक्तों आंडेर, CBI आछे साज़न शीगेर बारी, तोदेर नेमेला होए तोदेर लोगों आधो शाज़न शीगेर अधोरी এখানে এখানে শন্দশলি মদ দে ছিরেন তু অধ়ডু এখানে য়রে ভুরে দেরায় ভেরায় গেরায় চেতাক্য আরোতে মাজে ইক্টন শামাজন আস बहन जी ने अपनी वेथा को अपनी भारसा में बताया है अब डाक्साब उसको हमारे दर्सकों को लिये बताएंगी कि बहन जी किस तरह से वहाँ पीरित रही और किस तरह से उन्हें सोशन का शिकार बनाया गया संदेश खाली से आई हुई बहन जी का कहना है कि ये गरीब है इनके पास साड़े पांच बिगा की जमीन है जिसमें ये खेती का काम करती है लेकिन इनके साथ बहुत बुरा हुआ इनकी खेती के पानी में शाहजहान शेख और उनके लोगों ने इन्हों ने जो है नमक वाला पानी जो है इनके खेत में आने लगा तो इन्हों ने जब प्रतिवाद शुरू किया तो इन लोगों को तरह तरह से धमकाया गया लेकिन ये पीछे नहीं घटी ये डटके आगे बढ़ती रही और साथ में अपने साथ और लोगों को लेके प्रतिवाद का स्वर इन्हों ने जो है और जोरदार और मजबूत करत दक्ति गई provide finally ये हमारी बहने ये पहँची OC की पास थाने में इन्होंने वहाँ अपना कंप्लेन रखा लेकिन ये जो थाने के लोग के जो सरकार के OC है वहां local सरकार के इन्होंने भी इनकी नहीं सुनी और बोली कि बोला कि हम तुम्हारा विचार नहीं करेंगे तुम्हार विचार करेंगे शाह जहानशेक, शीवु हज्रा और उत्तम यही लोग आपका जो है विचार करेंगे आप उनके पास जाओ और इनको इतना इसके बाद इनके उपर शारिरिक निर्जातन भी शुरू हुआ बहन जी के चेहरे पे एक बड़ा सकत लगाया गया उनको उनके जाओगे आपको कुछी दिनों में हम विधवा बना देंगे आपके बच्चे नहीं जीएंगे आपको जो है बहुत मुश्किले होंगी पीछे हट जाओ लेकिन हमारी बहने बहुत साहसी है वो डटी रही और आगे इस लड़ाई का अंत वो देख कर रहेंगी यही उनका कह संदेश खाली की बहन ने भी बताया कि किस तरह से सहाजार शेख शिबु हाजरा और उत्तम सरकार जैसे टीमशी के गुंडों ने उनको और उनके परिवार वालों को धंकाया उन पर जाननेवा हमला किया और उनकी जमीन को कब जाने का प्रियास किया लेकिन यह बहने इतनी शहासी थी इतनी निडर थी कि अत्याचार सहते हुए भी यह उनके खिलाफ खड़ी हुई और उनके खिलाफ अपनी आवाज बुलंद की बहन जी आपको लगता है कि वहां जिस परिस्तिती में आप रह रही हैं वहां की सरकार वहां की पुलिस आपको इंसाफ जिला आपना देर तीन चाप देभे आपको धिसटी आप ले अंडा शामेश्तितना दे आपकोफ ब्रहां आपको थे ओनात्यात्याल पेयश्तिताश्तित उपको जवगताई आपना ज़ंगा जीश्तितनी टोगताई तेनी केवहां गभेवार्ण, एक शामन फाहर्ण, चापशाँ ऑफ्चासजैदाई निये अधिघर शोबार पागस पात्र दें तो आमी निजे ब्यागस्ता गोजब तो मुना कि अमी दीजी लांप पागस किन्तु आमालो क्रिभानदार आशे ने कोनो पकल्प आमी पाई ना अमा देर अखाने शरकारी शमस्ता किमबा एंजी ओच्छे शमस्ता जाए तो थानार ओशी वीडियो शाये शाजान छे शीबु भादरा उत्तम सद्दार बाने ओड़ा एक्शन दे भोशे पाटी अभिशे भोशे ड्रींग करे जे ज़त्प पकल पर जाए ओधर प्वाकिटे हुर्ति कवारे आमा देर शांदेश काली बोलून शांदेश काली जूप खाली बेड मुझे अगर ये सचें सब जगाए अमा देर के बहुंची तो पुले राखे एड जोन नो आमरा राज्य सरकार के पास हमें उनसे हमें कोई आशा नहीं है क ये हमारा जो लोकल गवर्नमेंट है, सरकार है वो हमें किसी भी तरह की मदद नहीं देगी हमें अगर आशा है तो वो केंद्र सरकार से है केंद्र सरकार को हस्तक छिप करना पड़ेगा तब ही हमारा कुछ हो सकता है और हमारे राज्य की मुख्यमंत्री ममता बैनर जी का कहन है कि उन्होंने लक्षमी का भंडार औरतों के लिए बना कर रखा है हमें बहुत तरक्य की तरीके की जो है सुविधाये प्राप्त हैं लेकिन मैं अपने अनुभाव से बोलती हूं कि हमारे लिए कुछ नहीं है हम बस लड़ रहे हैं मैं कागज लेके गई थी कि हमें जो है इसमें कहा गया है कि हमें कुछ सुविधाये दी जाएंगी लेकिन मुझे नहीं मिल रही है तो मुझे साफ गवर्नमेंट के लोगों ने बोला कि नहीं आपको कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि आप बीजेपी का काम करते हो और हमारे मेरे सामने मेरे कागज को फाड़ कर फेक दिया और मुझे अपमानित करके भगाया गया संदेश खाली कि यह हमारी बहने इतनी भोली भाली है और बंगाल के ऐसे इलाके से आती है जहां सरकार की योजनाएं बहुत तेजी से नहीं पोस्ती हैं वो उन्होंने कभी ऐसी परिस्तितियों का सामना नहीं किया जैसी परि कि इलाओं के साथ ऐसा थियाचार कही हुआ हो और वह भी जब जिस राजबी महिला मुख्यमंत्री है उनको इन बहनों को उन मुख्यमंत्री से भी कोई उमीद नहीं है अभी एक दूसरी बहन हमारे साथ है हम उनसे पूस्ते हैं कि अब उन्हें इनसाफ की कैसे उमीद है न कि भापे नाय चाहो तुम्रा गा था मुख्या कि इस नेया चाहा यहीं टाइज गो तो बारोगोचोर को चया अमधर वती वानने शवब माएं देल जले दर पो दो आमारे सामी भाई गोने दर पोती स्वानन दर पोदी जिंवत्त हूए जे वह चोरों सोस्तिच प्रच पिछले 12 साल से हमारे साथ जो अत्याचार हो रहा है इससे हमें बचाया जाए जल्दी से जल्दी हमें न्याय मिले केंद्र सरकार का हस्तत छेप हो और ये जो शाहजहान शेख हैं आलमगीर हैं इनके साथ जितने सारे लोग हैं इनकी हम अगर इनको बस कैद किया जाए तो 10 साल बाद निकलके ये हमें मादेंगे हमें नहीं जीनि देंगे हमारा भविश बिल्कुल अंधकार है जल्दी से जल्दी हम चाहते हैं ये सारे जो संत्राशपरी हैं इनका इनको और हमें न्याय मिले इस तरीक नहीं जर्म संदेश काली की ये बैने चाहती है कि साहजां सेख की तरह उसका बाई आलमगीर और सिराज अहमद को भी सीबी इग्रफतार करें उनसे पूस्ताज करें ये दोनों लोग कही ना कहीं इनके बच्चों को इनके परिवार को परतारित कर रहे हैं जान से मानने की धंकी दे रहे ह है बहनों को बिलकुल भी उमीद नहीं है कि जब तक ये दोनों लोग भार रहेंगे उन्हें इनसाफ मिलेगा अलोंगीर आर शिराज एरा जतो दिन बाहरे थागबे तोमा देर कीमोने हाई राल जोदी आरेस्टेड ना होए शास्ती ना पाए ताहले कि तोम्राक उन्हों रोकुम नाय पेते पार उपावा संभव की ना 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 दिदी एटाई बोलते चाहीछी जे ओरा बाहरे थागल अलोंगी के गेपतार करा हो और उधे चारण शास्ती दोवा होग कान आमा देर पोती गतो भारोग अछो जेटा अमा दर पोती कोड़े एससे और बाकिरोईलों सुझोक्षूभीदा आमा सामी पोती बोंदी आमी कोनो सुझोक्षूभीदा पाए नामी खाताय कोलों में द अमा छेले आमा दुटो छोटो छेले तादेर पोजन चेड़े को था बोला ना अम आधर भोविष्ट अंदकर दी अमाधर भोविष्ट अंदकर आमरा राज्येर पूलिशेर उपरे कोनो भाष्षा कोडी ना आमरा केंदो वही नी चाहि एवंग CPI चाहिए अमरा CPI चाहि यह जब तक बाहर रहेंगे शाह जहान, आलमगीर और सिराज जो भी इनके हैं यह जब तक बाहर रहेंगे हमें किसी भी हालत में इंसाफ नहीं मिल सकता और सरकार इंसाफ देने की बात करती है हर छोटी चीज में यह देखी जा सकती है मेरे जो पती देव है मेरे हस्बंड ह वो दिव्यांग जन है प्रतिवंधी है और मेरे पास उसका सर्टिफिकेट भी है लेकिन उसकी वज़ा से मुझे जो मदद सरकार से मिलनी चाहिए आज तक मुझे कुछ भी नहीं मिला ना मुझे कभी चावल मिला ना रासन मिला ना पानी मिला कुछ नहीं मिला मैं लोगों के घर में बरतन माज के पैसे कमाती हूं, चार पैसे आते हूं, उससे अपने बच्चों को देखती हूं, खुद को देखती हूं, खुद अपनी लड़ाई लड़ रही हूं, लेकिन सरकार या राज्ज की जो पुलिस है, इसने कभी मुझे सपोर्ट नहीं किया, मेरे पास कभी के खड़े नहीं हुए, मेरी लड़ाई मेरे अकेली की है, इसको मैं लड़ रही हूं, और इसमें मुझे पता है, मुझे मदद मिलेगी, केंद्र सरकार की, मैं CBI का हस्त चेप चाती हूं, इसके बिना मुझे कभी भी इंसाफ नहीं मिल सकता। अन्हारा सब आमाने देर एदिगे-दिगे पाली आशलो और की लुकालो और की, तोको अमी भेवे देगलाम, जे गतो दोष बच्छर की बारो बच्छर आगे आमारा कीचु कोत्ते पारी ने, भए, आमाने देले पीठ्ठे के गेचीलो, ता एटाई शुजग जे, एई श अत्त चिरररणी नारी निज य्यातन हो याचे, अमा दे धशन हो येचे, जे ऐत्तेचर आमा देर पती होएचे, ता आमरा एंड पति बात कोर आपकोर माया शन。 खोसरे पोतिवात्टा को डुदे पोतिवाट्टा को डेको और ओने इडी आशलो इडी के माध्डर इडी को कुलूनिये श्ळे ताम रख्यकुलूनी आम लोडो अम रासम मायरा लोडो तो इसली में भी ताक्तेविन उनारा स्वान्द देश कली अंदलन टाँ पृतुम शुरु कोरे छेलें शीबो हज रद देन सुझ ऑन्राइब ऑनि पृतुम शुरु कोरे छेला हुआ परे शब माई देगनि हैं अंदलन शुरु कोरते अमाखे खुब मेरे छे कोई सिराज सेक्षाजन तो धरापरे निमान तो उसी समय हमें लगा कि ये हमारे लिए एक मौका है इस मौके से हमें इसको गवाना नहीं है तो मैंने अपने आस-पास के गाओं के संदेश-खाली में जहां भी जो मा बहनी थी अपने अपरोच किया और हमने बताया कि हमारे साथ किस तरीके का सुलुक हो रहा है हमारी इजध आबरू के साथ कैसे खेला जा रहा है इस बात को हमें आगे लाने का लोगों के सामने लाने का एक मौका मिला और हम जो है CBI के पास गए और हमने अपनी बात रखने की कोशिश की और इसके बाद जब हमने अपनी बात रखी तो इसके बाद हमारे उपर साशारिरिक निर्जातन और बढ़ गया मुझे बहुत बुरी तरीके से पीटा गया हमारे घर में घुसके पुलिस की वर्दी में ये गुंडे आये और हमें घसीट के मारा पीटा हमें बहुत परिशान किया अत्याचार किया की समेघ़ जन्य काला कि अत्याचारी पाते हो ये ठाबान ऑबस में ठाबी अत्याचार किया। मैं गरीब हूँ असहाए हूँ हमारी फैमिली पूरी पुरा परिवार ही हमारा जो है गरीबों का परिवार है हमारे जीने का बस एक ही सहाय था जो मेरे पिताजी की एक छोटी सी दुकान थी, वहीं से हमारा रोजगार होता था त्रिनमुल के गुंडों ने उस दुकान को तोड़ दिया, तोड़ के तहश नहस कर दिया, मेरे पिताजी बहुत ज़ादा बिमार है वो हर इतने ज़ादा बिमार हैं कि हर महीनी उनकी दवाई में साथ से आठ हजार खर्च होता है और हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं इस पे हमारे पिताजी हमारी दशा देखते हैं मेरे इंटर्व्यूस टीवी में देखते हैं रोते रहते हैं लेकिन हम कुछ कर नहीं सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि राज्य सरकार हमें कोई मदद नहीं देगी और इसी तरीके से हम जो है इन समस्याओं से जूज रहे हैं हमने आये चाहते हैं संदेश खाली कि यह पीडित बहनें बहुत सहासी हैं बहुत निडर हैं वो कोई ना कोई रास्ता लिकाल कर दिल्ली तक आई हैं पूरे देश के सामने अपनी बात रहने के लिए हमें उमीद है कि उन्हें इंसाफ जरूर मिलेगा अभी एक बहन कुछ कहना चाहती है अमी अंदलन्टा शुरू कर और पड़े आमार बाड़ीते से हुम की दियेगे छी लो गोले आमी कुनों कीचु माथाई धोकाई नी तामी बोल लाम जे आमा के क्यों थे में राखते पार गेना आमी एर पोती बात कोर भोई तकन से दिनार कीचु बोलो ना हुम की हम की दि आमार हस्ट्बेंट के धाका दुकी मारार पड़े चोले गाचे तार पोरे दिन आमी बाड़ीत थे के माने राप्ती दे खेद ये बाएरे बात तुमी बेरी जी आमा के एसीट छुडिया माल लो आमी नीचे बोस पोल्लाम एसीट गीए लागलो आमान मुर्की घड़े नी आमी के जानो ना बोल चे तुमी क्या नो एरकम सुडू कोरे चो तुमी छेड़े दाऊ ना आमी पोती बंदी मानुस आमाध्धुट बाद चा कोनो तो सुजग्षुविदा पाई ना आमी ना पोती बात आमी कोर बोई एटाई शुजग आर चुपकर थाका दिन ना आर ब सुजग्षुविदा पाई ना शुजग्षुविदा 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 पाई ना बारी बोसे था कि आमा धर भोट होए जाए बारी बोसे था कि अमांगे बोट होए जाए जब मैंने प्रतिवाद की शुरुआत की मैं अपने आसपास की माँ बहनों को लेके जब प्रतिवात की शुरुवात मैंने की तो मुझे कहा गया कि प्रतिवात बंद कर दो लेकिन मैं पीछे हटने वालों में से नहीं हूँ मैं आगे बढ़ती रही और इसके रियाक्शन में उन्होंने वो हमारे घर में घुसके आके मुझे मार पीट किया मेरे हस्बेंड को मार पीट किया मेरे जो पती है वो दिव्यांगजन है उन्हें सताया लेकिन उसके बाद इन्होंने क्या किया इन्होंने मेरे घर पे मेरी तरफ आसिड फेक के मारा और मेरे चहरे को मुझे जलाने की कोशिश की लेकिन मैं बैठ गई थी और वो asset मुझे hit नहीं कर पाया तो इस तरीके से मैंने किसी तरीके से खुद को बचा लिया और हम जो है मुख्यमंत्री बंबता बैनर जी तक पहुँचने की कोशिश हमने की है हमने उनको वारता भेजने की कोशिश की है, हमने इंटरव्यू दिया है, बताया है हमारे साथ क्या हुआ है लेकिन वो हमारी बातों में बिल्कुल भी दिल्जस्पी नहीं रखती है वो इंट्रेस्टेड है जाके दीदीगिरी में अपनी कहानी सुना रही है दीदी नमबर वन टेलिविजन में जा रही है, अपना प्रचार कर रही है सोशल मीडिया में अपना प्रचार कर रही है लेकिन हमारी जो दिक्कते हैं उसको वो बिल्कुल ही अनसुना कर दे रही है और ये जो मम्ता दीदी कहती फिरती हैं कि लक्षमी के भंडार से हम सब को इतना जादा मदद कर रही है ये बिल्कुल जूटी बात है मुझे कभी भी यहां से कोई भी फाइदा नहीं मिला है और उसके उपर हमें दीदी बोलती है कि हम भाहिरागत हैं हम बहिरागत नहीं हैं, हम बंगाल के हैं, यह हमारी जमीन है, अगर कोई बहिरागत है, तो दीदी हैं, और जो गुंडे आके हमें परिशान कर रहे हैं, वो बहिरागत हैं, उन्हें जो है सजादी जाए, ना कि हमें बहिरागत कहके हमें इस तरीके से अपमान किया जाए, हम तो अपने हकी लड़ाई लड़ते रहेंगे, चाहे हमें कुछ भी बोला जाए, हमें वोट तक नहीं डालने दिया जाता है, हम जब वोट डालने जाते हैं, तो हमारी उंगली पे जस्ट काली का दाग लगा के कह दिया जाता है, कि तुम्हारा भोट हो गया, तुम यहां से च जब रहे हैं, इनी जिगेश कोच्छें, जे एई जे पूरो जार्णिता है, जे बैथा आई, जे दुखो, कस्थो, एगलो कतो दीन धरे तमना सज्जो करे आश्चो, एगलो बहुद उन तेके आमना सज्जो करे आश्ची, जामन कुडी वच्छ, सेक्सा आजन, CPM कोच्छ कोक्छें तेके TMC ते जाइन्ट करलो, जाइन्ट करे बेशी वच्छु वच्ताचा, सेक्पीम कोरो जाइन्ट करा तंड पुचुर वच्छुर वाश्चार को छेवरु वच्साल कोच्छ अवारा नाख्षा चालाई बाच्चा आच्छे आच्यां अमा शामिरा भी जोलकार बुले दाओ जोलका मी भी फिशारी आग है आटा इमरा माश्या आग आख अमरा नोदी सामने नोदी आचे उखान थे कि पीन माग भागदा भूरे अमरा ही जोलकारे चास कोई यह वरा अटा उरव ढ Lebanon को एड़ूरे मार पर है आमरा इतो बुडर अमारा निंद जोल्ह राग निए जोल्हें जोल्री कि अधिल्काँ आग भीगे आर पुमाटाई भी जेखान्या निया चास कोई तादर अर आगाम पांच बशलन्रे एक रिजमियन नें दभा स्तिए तो यह बहन कह रहे है कि पिछले 20 साल से जब से शेक शाजाहान बांगलादेश की बॉर्डर क्रोस करके शंदेश खाली एरिया में बसने लगे है तब से लेके आज सक इनका अत्याचार इन बहनों ने और सारे पुरुष भी सब ने सहा है परन्तु पहले यह जब CPIM के साथ था तभी भी अत्याचार करते थे परन्तु अभी का अत्याचार है वो पिछले वाले अत्याचार से कही गुना ज्यादा है पहले तो यह आके जो इन लोगों की मूल जो प्रोफेशन है फिशरी और फिश पिन को कल्टिवेट करना वो सारा इन्होंने इल्लीगली दखल कर लिया जब इन्होंने पूछा की क्यों आप लोगोंने दखल किया है उन्होंने कोई प्रॉपर जवाब नहीं दिया तो यह एक तरह की अत्याचार चलते रहें संदेश खाली की इन बहनों का सीधा सीधा आरोप है कि साहजांशेख और उसके जितने भी गुर्गे हैं सब सीवा पार्षे बंगलादेश से संदेश खाली आये हैं और उन लोगोंने इनके जीवकाव पार्जन की जो भी साधन है मसली जोटे बोटे इनके खेत हैं उन सब पर कब्जा कर लिया है और जबरदस्ती इनको इनकी रोजगार से बेदेखल कर दिया है जब इन बहनों ने या इनके परिवार वालों ने उनका विरोध किया तो इन पर अत्याचार शुरू हो गई एक ऐसी ही हैं हमारे साथ हैं जो बत अन्नो जो भुंडा जारा उष्षाते चीलो दलेर तारा की की प्रोकारे रोत्ताचा तोमादे शाते कोरेचे की की तोमादे शोजगोत्ते हुए चाहनो उब्ती अमी एक जोन EST महिला एक जोनेश्टी महिला । अमादे ड़ दास्थिके 12-24 भोच़ धनर अच्ड़ आधी बाशे दे जोमी हो भीना कारोने । आधी बाशी रह आऐ अमादे उखाने और राची थेके 2-3 शो भोचर आगे बासख कोरेचे राची थेके। तो शेख आमादे जॉंगल कात आपना जॉंगल के तो खने बास करूँछे शें जायग आमादे नहीं नहीं अहेज येबंग आधि बासे ते जोमि पुकूर, मने सगҪहत दर भेंगेद आहोतो जोमि जायगा दकल को रेने अहोत अजोमी गुलोकर निये फिशारी तोईरी करा होत्तो शक्षेक्षा जाहन ओषेक्ष फिशारी तोईरी कोटी-कोटी टाके इनकाम करे वी फिशारी थेके। एगों जारा प्रतिबात किल्ए मुहीला देरके मार्धर करा आहाय पूरुस छात्रह लाई प्रतिबात करा हाई उन ट्पर चले पड़ान चेले में me ता देर Shiftizers ठीक programming्हस weed है ऑँआर एक काकु인 Daarregister उन्हीं प्रतिबात करे छेले Disney यह लोग मुलत तीन सो साल पहले इन लोगों की जो परिवार है वो राची यानि की जर्खन की जो राजदानी है वहां से संदेश खाली में आके बस गए थे यह लोग आदिवासी संफ्रदाय की लोग है और इन्होंने जंगल काट के अपनी रहने की विवस्था की थे परंतु शेक शाजाहन की लोग और टीमसी के जो बाकी जो गुंडे है इनको भी नहीं इन लोगों का जितना वी जमीन ने घर बनाए थे सब कुछ को ले लिया बहुत जबरदस्ती और इन लोगों को बेदखल कर दिया था पूछने पर बहुत मारमारा है इनको भी और जितने वी पुरूषे भापे सबको इनका आग चाचाजी भी थे जिन्होंने इसका प्रतिवाद किये थे परंतु उस चाचा जी को भी गाउं से बेदखल कर दिया था और उस चाचा जी के जीवन के उपर हुमकी है कि वो अगर उस गाउं में वापस आए तो वो दोबारा जिन्दा बच के निकल नहीं सकते हैं सिर्फ यही नहीं महिला के उपर बाकी जो भी अ अन्य हिस्सों से कटा हुआ है यह लोग दलित आदिवासी समाज के हैं बहुत भोले बाले हैं इन लोगों को कानूनों के बारे में अपने अधिकारों को बारे में बहुत जादे नहीं पता है यह लोग वहीं जल जंगल जमीन में रचे बचे हैं वहीं अपना जीव को वार बोटी के संकट खड़ा हो गया इनकी इर्जत आब्रुतार तार हुई एक ऐसी भेहन हमारे साथ है जो अपनी वियाथा को हमारे साथ साजा करेंगी दिदी तुम्यों बलो जे तुमार साथ कीकी अत्याचार होएचे तुमार परिवारे साथे शेक शाचाहान एबंग तार भाई भाई गुंडरा कीकी ओई कोरेचे शेटा तुम्य एक्टु ब्याख्खा करो कि अपने यह जे आमडा जी जोडे मने शाजा शाजान शीव हज रावुत्तुम सोद्दार मीटिंगे डाग भे मने भोट पोचारे जुन्न जोदी आमडा ना जाई आमादर के बोल बे तुद्दे तोदे रहाते शादा थान पूं तुले देवो ना जोदी मीटिंगे जा मीटिंगे जाए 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 ज एवार्ष भारोदी नृकार्त थाम जा करते। थाने टोल था अमार दाशननल होगा ऐकंड चर्घ तिदल थाए है। तो यह बहन कहें रहे है कि इनके परिवार के साथ भी कुछ अनोखी प्रॉब्लेम्स हुई है जैसे कि जब भोट की प्रचार होते थे तब शेक शाजाहान और उनका जो बहुत इंपोर्टेंट कॉन्फिडेंट थे जो बहुत क्लोज एट थे उत्तम शौर्दार और शीबु प्रसाद हर्चरा उन लोगों की जो शंग्रेल थे वो लोग आके इन लोगों को जबर्दस्त घर से उठा के बाइक के पीछे बिठा के वोट प्रचार की नाम से बिभिन्य जगा में लेके जाते थे यहां तक कि खूलना डिस्ट्रिक्ट जो कि संदेश खाली एरिया से 300 मीटर ही अपास में है दांशार नदी के किनारे वहां तक भी ले जाते थे जो कि आवश्यक नही होते थे कि अगर हमारे साथ आप नहीं आए तो आपके हातों में सफेद थान उठा देंगे सफेद सारी यानि कि इनकी पतियों को मार देंगे और जाके बिभिन्य प्रकार की गलत काम करते थे और दूसरी बात है इन लोग जो धान चाश करके खाते हैं उस धान की जमीन पे धान काटने से पहले ही मचली का जो काल्टिवेशन ने उसके लिए नमक पानी छिटको देते थे ताकि वो धान मर जाए मर जाए ये लोग शेक्षा जाहन बांगलादेस थे के पालिये शेच आमा देर भारते एक पालिये शे नीजे आका आशे नी रोहिंगा देर के नीए रोहिंगा देर भाटाय कास दिये छे बड़ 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 बाड़ी दिये छे एबँ शेक्षा जाहान ता रोहिंगा देर के नीए एस्टेसे दर बड़ अत्ता चट्टा करे ग्रेपतार होच्छे आमादर संदेस्खालि मानूसर शान्ती नीए एबँ शेक्षाजज एबँ शेक्षाजद्दीआर के ओशी ग्रापतार करते हावे एबँ आम आसे नीए शान्ती फीर बड़ आमादर अंदलन चोल इस बहन का कहना है कि शेक शाजाहान जो है वो भारतिय नहीं है वो बांगलादेश से भाग के आई है वे आईनी उपाय रास्ते से यहां पे आई है बंगाल में और संदेशकाली में बस गया है और अपने साथ वो ऐसे बहुत इलिगल इंफिल्ट्रेटर्स को लाए है और उन में बसाया है और यानि की construction sites में उन लोगों को काम की विवस्ता कर दिए है और भारति हिनों की ओए eran जहन नहीं हो जाते हैं और जब तक यह संत्राश नहीं खतम हो जाते हैं संदिश खाली ही नहीं सिर्फ इंटायर वेस्ट बेंगोल में तब तक इन बहनों का जो अंदोलोन है वो चल रहे हैं और आगे भी चलते रहेंगे